उपराश्ट्रपती जगदीब धन्खड ने दिल्ली में हर घर तिरंगा, बाइक रैली को हरी जंडी दिखाई। इस कार्यक्रम में बड़ी संख्या में लोग अपनी बाइक पर तिरंगा लेकर शामिल हुए हैं। इस मौके पर उपराश्ट्रपती जगदीब धन्खड ने कहा है कि आज का दिन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हार गार तिरंगा एक अभियान है जो आजादी के अमरित महोत्सव का हिस्सा है। जग्यान है जग्यान है जग्यान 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 है। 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 bubbling with energy full of energy Minister for Civil Aviation distinguished guests and my young friends I see media today full of energy full of vibrancy they reflect mood of the nation the spirit of the moment I think I think our house is very beautiful house which is the power of the nation which is 2021 people to come to the house and the power of the nation इसे फैराने के लिए प्रोसाइद करने के लिए शुरू किया गया था अब एक ही आंदोलन बन गया है तब से लगातार क्रोडून लोग अपने घरू पर तिरंगा फैराते हैं और मेरे मन में कोई शंका नहीं है कि आने वाले 15 अगस्त पर एक नहीं रिकोड बनेगा हर घर त देश वासियो इस पहल का उदेश से लोगों के दिल में लोगों की आत्मा में देश भक्ति की भावना को जगाना और भारत के राष्ट धवज के बारे में जागरुकता का बढ़ावा देना नागरीकों को राष्ट भावना से ओध प्रोध करना अत्यंत प्रसंता का विशय है कि गत दसक में जो एप पर्त्यासित सफलता भारत को मिली है जिस एप प्रत्यासित प्रगति को हमने देखा है दुनिया की हर स्थानी जैसे हमारी सराना की है आम जन को जो लाप पहुचा है उससे राष्ट की भावना पूरी तरह ओध प्रोध कर देती हम सभी को हर घर तिरंगा हमारी सतंत्ता हमारे गोरव विक्षित भारत के पर्ति हमारी पर्ति बलता को दर्शाता है ये संकेत देता है कि ये शताबदी भारत की शताबदी है और ऐसा क्यों ने हो कुछ वर्ष पहले भारत दुनिया की चिंत्या बनावा था अर्थ विवस्ता को लेकर आज हम तीवर गती से दुनिया की तीसरी महाशक्ति बनने की ओर बढ़ रहे हैं और आज पहुच्वी है हमारा तिरंगा हमारी भारतियता का प्रतिक है हम भारतिये हैं भारतियता हमारी पहचान है भारतियता हमारे खून में है भारतियता को चिंत्यति हमारी अस्टित्यों को चिंत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत कि कुछ भी हालत हो कुछ भी प्रिष्थिति हो सर्वोपरी देश है देश हित्से उपर कोई देश हित नहीं हो सकता पूरा देश इस बात को समझ रहा है पर कुछ लोग इसमें देरी करने हैं कुछ लोग तेश हित्स को राजनितिक हित्से उपर नहीं रख रहे हैं मैं देश के हर नागरिक को आवान करूँगा कि जहां देशित है वहां राजनित्री खित को पीछे रखना होगा देशित के मामले में सभी को एकमत होना अनिवारिय है क्योंकि यही हमारी प्रेनाम का स्रोत है तिरंगा से मैं आपको वो दिन याद दिलता हूँ और उस जिगह में दो बार गया हूँ 30 दिसमबर 1943 आजाद हिंद के सर्वोष कमांडर नेता जी सुभाचंदर बोष जिनके नाम पर हमने प्राकरम दिवस्त शुरू किया है जिनकी प्रतिमा कर्तव एपत को सुसोवित करती है उन्होंनी पहरी बार अंडमान निकोवार दिर्समू की तब ब्रिटी साशन था दर्ती पर भारतिये धवस भराकर इतियास बनाया हाल के वर्षों में उस पल को हम सबने लाल किरे पर जिया है हाल के वर्षों में हमने देखा है कि जिन्होंने देश के लिए खून बहाया उनको हमने हमारे दिलों में उता रहा है आजादी के अमरतम हावसों में हमने हर शक्षित को याद किया है हमारी जो सुतंतरा संगराम की लडाई थी जो युद्ध था उस बड़े हवन में हर किसी नहाउती दी थी पूरे देश के हर कोने से उनको देखा गया है चिनित किया गया है और उनके उपर हम सदा मान रखते हैं आदर करते हैं ये दिखा दिया है कौन भूल सकता है बिर्सा मुंडा जी को किस उमर के अंदर देश के लिए क्या नहीं किया और जब जन जाती है दिवस उनके नाम पर हुआ पूरे देश में एक खुशी की लहर पहुंच गई है आज के दिन हमारी परसंता अपार है जो विदेशी संस्ता हैं आज भी दुनिया के देशों को आगा करती है हमारे आज परोस में वो हमारी उपलब्दी को एक मिसाल के रुपे प्रस्तुत करती हैं कि भारत दुनिया के अंदर आज शांती का सबसे बड़ा दूत है आर्थिक विवस्ता किस गती से बढ़ रही है ये भारत से सिखो दुनिया की संस्ते कह रही है भारत अब संभावनों का और संभावनों वाला देश नहीं रहा है आज थेसल टुट ऩॉपेल्गर्ट हुआ है ये रहा है ठीज है था क्वावनों टॉप्टूप राजिए लुप अ नश्य टोपेलराओ आजरोंगे वार्थिए उक्रफियू पर दूपन इन ध्यूपक्त निट रहा है if not before. I appeal to every Bharatiya you are important stakeholder in this marathon march and this bike rally which I am privileged to flag is one of its part. It will happen all over the country and this will gain momentum year by year. दोस्तों मित्रों देश्वासियों हमारी जो तवरित गती है विकास की नूकलेरी स्पीट से मागे जा रहे हैं कुछ लोग इसको पचा नहीं पा रहे हैं अब रोग पएदा करना चाहते हैं एस्तितर लाना चाहते हैं वो सोच रहे हैं कि भारत गुरू निश्चिती बनेगा जो लोग अवरोध पएदा करते हैं जो लोग कहीं से कुछ भी बात उठ जाए उसको परमानिक मांगते हैं I caution the nation I urge the citizens to be extremely alert at such forces sinister forces with परनिशच डिजाइं their only motto being to destabilize भारत so that our progress is impeded मेरे मन में कोई शंका नहीं है कि आज के दिन हर भारतिया संकल्प लेगा संकल्प होगा तेस विरोधी ताक्षतों को कुंटित क्या जाएगा और एसा होकर रहेगा हर गर तिरंगा हमें एक जूट होकर भारत के परती सत्रूत्रापूर्ण ताक्षतों को बेसर करने के लिए प्रेजित करता है मैं सभी साथी नागरिकों से अपील करता हूँ हर प्रिष्टिति में हर हालत में वेक्ति का हो, राजनिति का हो, समाज का हो बेसिक को सुर्वपरूई रखना है हमारे राश्ट्र के दुष्वनों को हराने के लिए एक जूट है और जिने हमारे प्रत्यासित उत्थान और अबूत पूरुए विकास को पचाना मुश्किल हो रहा है उनका मार्दर्शन करें उनको हैंड होड करें उनका ग्यानवर्दन करें उनको भारतिय संस्कृती से प्रिचित करें हमारी संस्कृती कितनी महान है हमारे राश्ट्र की प्रश्ट भूमें इतनी जबर्दस्त है कि दुनिया का कोई देश इसका मुकाबला नहीं कर सकता मैं सिर्फ एक तिरंगा मार्च को हरी जंडी नहीं दिखा रहा हूँ ये हमारे आजादी की शताब्दी पर विक्षित भारत के लिए मरातन मार्च का हिस्सा है इसकी शुरुआत कर रहा हूँ आप सभी को मैं भूत भूत धन्यवाद देता हूँ आप भारत की अता का संकल्प लेकर हर घर हर वेक्ति तक इस बात को पहुंचाएं और खुद भी आस्वस्त अपने आपको करें प्रिजनों को भी करें समाज को भी करें सात्यों को भी करें दोस्तों को भी करें आने वाले 15 अगस्त पर हर घर तिरंगा लहराए शान से लहराए इस संकल्प के साथ लहराए कि इसकी आन बान शान में बढ़ोती होती रहेगी किसी भी हालत में जहन्डा उंचा रहे हमारा बहुत बहुत धन्यवाद